हेलो स्टुदेंट्स आज हम क्लास 10 का जो चैप्टर नमबर टू पॉलिनॉमियल से उसका एक क्वेशन सौल करने जा रहे हैं तो आए देखते हैं यह क्वेशन क्या है कि आपको एक क्यूबिक पॉलिनॉमियल से पहले स्टुदेंट्स एक इंपॉर्टेंट्स नोट है वो पहले देख लीजिए फिर आपको यह क्वेशन एक्जेक्टली समध में आ जाएगा कि अगर हमारे पास एक क्यूबिक पॉलिनॉमियल हो जिसका मैंने जनरल फॉर्म लिखा हुआ है है अगर उसके तीन zeros हों एलफ़ा बीटा और गामा घ्र हम यह जानते है स्टुदेंट्स की एक्स माइनस अलफा एक्स माइनस बीटा और एक्स – मांड़िक फ्रेक्टर्स होँगे तो हम इस पॉलिनॉमियल को कैसे लिख सकते हैं P X is equal to A X Q plus B X square plus C X plus D is equal to X minus alpha into X minus beta into X minus gamma क्योंकि अगर आप इन तीनों को multiply करेंगे तो आपको ये polynomial मिल जाएगा क्योंकि X minus alpha X minus beta और X minus gamma क्या है इसके factors हैं जैसे students 2 और 7 ये जो होते हैं वो factors होते हैं 14 के तो जब हम 2 और 7 को multiply करते हैं तो हमें 14 मिल जाता है तो इससे ये बात मतलब होती है कि अगर factors को multiply करें तो आपको वो number मिल जाता है तो उसी तरह से इस polynomial के factor क्या थे X minus alpha X minus beta और X minus gamma जब आप इन तीनों को multiply करेंगे तो आपका जो polynomial है वो आपको मिल जाएगा अब students इसे आप कैसे लिख सकते हैं कि PX is equal to आप इन तीनों ब्रैकेट को आपस में multiply कर दीजी एकस माइनस एलफा एकस माइनस बीटा और X माइनस गामा को आपने आपस में multiply किया तो जब आप इसको multiply करेंगे तो आपको ये expression मिल जाएगा X क्यूम माइनस आप प्लस बीटा प्लस गामा इंटो एकस स्क्वेर फ्लस और फ्लस बीटा बीटा इनटो गामा इनटो एल्फा इनटो एकस माइनस एलफा बीटा गामा जब आप इन तीनों ब्रैकेट्स को आपसे multiply करेंगे तो आपको यह मिल जाएगा तो कहने का मतलब students यह है कि अगर किसी भी polynomial की कोई cubic polynomial उसके तीन zeros हो alpha, beta और gamma और वो जो x variable का polynomial हो तो अगर आपको वो polynomial find करना है तो आप अगर यह जो expression है इसमें अगर आप alpha, beta और gamma की value put कर देंगे तो आपको वो ultimately आपको वो polynomial मिल जाएगा अब हमारे question में क्या है हमारे question में कि आपको एक cubic polynomial find करना है और उसके zeros कितने है 2, minus 3 और 4 तो देखें students जैसे आपके पास यह एक cubic polynomial तो इसका journal form यह था आपने इसके 3 zeros माने थे alpha, beta, gamma तो यहाँ पर हमारे question में alpha का place लिया 2 ने, beta का place लिया minus 3 ने और gamma का place लिया 4 ने तो alpha, beta और gamma कितना है 2, minus 3, and 4 अब क्या है देखें अगर हम यह expression हमारे पास आया है यह एक ऐसा polynomial है जिसके 3 zeros होते हैं वह polynomial ही है तो अगर आप इसमें put कर देंगे put alpha is equal to 2, beta is equal to minus 3, and gamma is equal to 4 कि अगर आप इस polynomial में alpha, beta और gamma की यह value put कर देंगे तो आपको वह polynomial मिल जाएगा जिसके zeros क्या होते हैं 2, minus 3, and 4 तो आइए इसे put करके देखते हैं तो देखे हमारे पास px is equal to हो जाएगा, x cube minus, alpha, beta और gamma की value put करनी है हमें तो alpha की value कितनी है हमारे पास? 2, beta की value कितनी है? minus 3, और gamma की value कितनी है हमारे पास? 4 into क्या हो गया? x square plus, अब यहाँ देखे, alpha into beta, तो alpha और beta की multiply करना है, यानि कि 2 into minus 3, plus beta into gamma तो beta की value कितनी है? minus 3, और into gamma की value कितनी है? 4, और plus last में है, यहाँ पर gamma into alpha, तो gamma की value कितनी है? 4 और alpha के value कितनी है 2 तो यहां हो जाएगा 4 into 2 into क्या हो गया x minus और लास्ट में हमारे पास है alpha beta into gamma तो alpha beta और gamma को multiply कर दीजी तो यहां हो जाएगा 2 into minus 3 और into कितना हो जाएगा 4 तो आई यह से solve कर लेते हैं तो यहां से px is equal to हो जाएगा हमारे पास xq अब देखिए students यह हो जाएगा 2 minus 3 plus 4 तो 4 और 2 6 हो गया और 6 में से 3 less हो गया तो 3 हो गया यहां कि किया हो जाएगा minus 3 x square plus अब students इस bracket को solve करते हैं तो जाएगे 2 into minus 3 कितना हो गया minus 6 4 into minus 3 कितना हो गया minus 12 और फुर इन्टों टू कितना हो गया यह गृत हो गया 10 और यह कितना हो जाएगा स्वी ए साल्व करेंंगे तो आप आजाएगा मानस तो यह आया संड वह आया है मानस हो गया मैम गया माहिनस 10 यह ऑल्यए禰फल मैनस से तो माइनस और माइनस का क्या हो जाएगा प्लस त्री टूजा शिक्स तूजा कितना हो गया 24 तो हमारा जो पॉलिनॉमिल आया वह आ गया एक्स क्यूब माइनस 3x स्क्वार माइनस 10x और प्लस 24 यह वह जो पॉलिनॉमिल है जिसके जीरो क्या थे टू माइनस 3 & 4 तो आई होप स्टुडेंट्स इस कंसेट से इस बेसिक कंसेट से जो इस क्वेशिंग का सॉलिशन है वह आपको प्रॉपरली समझ में आया होगा अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक शेर कॉमेंट करेगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेगा और बैल आइकन को दपाईएगा ताकि नेक्स्ट क्वेशन की नॉटिफिकेशन आपको प्रॉपरली मिल जाए थैंक्यू सो मच